नमस्कार, आप देख रहे हैं GONDA POST और आज GONDA POST का काफिला पहुंचा है भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता एवं उत्तर प्रदेश सरकार में आ, मंत्री रहे, समाज कल्याण मंत्री रहे श्री Ramapati shastri जी के पास। Ramapati shastri जी के पास रिकॉर्ड है सात बार विधायक रहने का। तो आइए जानते हैं Ramapati shastri जी से, सबसे पहले स्वागत करते हैं। रमापति जी, स्वागत है आपका।
अरे धन्यवाद आपको, आप जैसे लोग हमारा स्वागत करते हैं तो हम लोग सौभाग्यशाली होते हैं।
रमापति जी, आ, आप सात बार विधायक रहे हैं और विधानसभा चुनाव 2022 की अब बारी है, रणभेरी बज चुकी है और चुनाव की सरगर्मियां बढ़ गई हैं, लोग अपने क्षेत्रों में मेहनत कर रहे हैं। भाजपा के बड़े नेता होने के नाते आप क्या देखते हैं कि भाजपा का मत इस बार विधानसभा मनकापुर में बढ़ेगा या फिर जितना पहले था उतना ही रहेगा?
हमको लगता है जिस प्रकार से जनता के बीच में भारतीय जनता पार्टी के सरकार ने काम किया है और जिस प्रकार से हम लोग लोगों ने मिलकर के काम किया है, इस आसार पे जनता है कि आ, आने वाले दिन में भारतीय जनता पार्टी का वोट बढ़ेगा, हर कीमत पे बढ़ेगा, इसको कम कोई नहीं कर पाएगा। क्योंकि पिछले बार जब आया था तो कोई मुद्दा नहीं था, इस बार कई मुद्दे हैं। हमारा राम जन्मभूमि मुद्दा है हमारा, सबको कुछ न कुछ काम मिल रहा है वो मुद्दा है, सड़कें बन रही हैं, आवास बन रहा है, बिजली जा रही है, व्यवस्था हो रही है, सबको फ्री का अनाज मिल रहा है, तो ये सारी मुद्दा है। अब आइए जनरेश जो चुनाव होने जा रहा है ये किसी पार्टी का चुनाव नहीं है, यहाँ जनता का चुनाव स्वयं का है।
आ, मंत्री जी, आपने बहुत सारी उपलब्धियां गिनाई, बिजली की उपलब्धियां गिनाई। आ, कुछ विपक्षी दलों का और आम आदमी पार्टी है, समाजवादी पार्टी है, वो फ्री बिजली के वायदे कर रही हैं, इस पर आपका क्या कहना है?
अब अब तक तो लोगों ने देख लिया क्या किया था उन्होंने। अब उत्तर प्रदेश की जनता वादों पे नहीं चलने वाली है, जो प्रत्यक्ष देख रही है और उसको देखते हुए आगे काम करने वाली है। और वो जानती है कि हमारा हित भाजपा में है या किसी दूसरे में है, इसलिए अब निर्णय लेने का जनता को पूरा अधिकार और निर्णय लेगी।
रामपत जी, आपने एक बात कही, एक अचीवमेंट बताया कि राम मंदिर का निर्माण हो रहा है। तो राम मंदिर निर्माण के नाते चूंकि आपकी Mankapur vidhansabha भी राम मंदिर के नजदीक ही, अयोध्या के नजदीक है, आपको क्या लगता है कि इसके कारण मनकापुर पर कितना प्रभाव पड़ेगा, उसके विकास में कितना प्रभाव?
नहीं, इस पे तो हमारे यहाँ तरबगंज विधानसभा का भी और आ, Mankapur vidhansabha का तिरसठ गांव ऐसे हैं जो विकास प्राधिकरण के अंतर्गत ले लिए गए हैं। अब ये लेने का मतलब है कि यहाँ का धुआंधार विकास होने वाला है, तो विकास प्राधिकरण अयोध्या से होने वाला है, तो विश्व का सबसे बड़ा धार्मिक सिटी बनने जा रहा है, तो उसके अंतर्गत हम लोग भी आ रहे हैं। यहाँ तो हर लोगों को विकास मिलने जा रहा है।
तो जैसा कि उन्नीस सौ तिरासी में जब आईटीआई बनी थी तो मनकापुर पर उसका बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ा था और मनकापुर में रोजगार के अवसर पैदा हुए थे। तो क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इस बार जब अयोध्या का विकास होगा तो वैसा ही विकास दोबारा से इस क्षेत्र में देखा जाएगा?
हाँ, बिल्कुल दिखाई पड़ेगा। और आप देखिएगा अभी अभी से, अभी आप जाए अयोध्या के रास्ते पर जाते होंगे, देखते हैं होटल बन रहे हैं, बढ़िया व्यवस्था हो रही है और तमाम लोग अब जमीन खरीद रहे हैं, व्यवस्था कर रहे हैं। हमको लगता है कि आने वाले दो साल तीन साल के अंदर अयोध्या दुनिया का सबसे हाईटेक धार्मिक स्थल बनने वाला है।
मंत्री जी, आपने पांच साल का कार्यकाल समाज कल्याण मंत्री के रूप में बिताया है और साथ ही एक एमएलए के रूप में भी निभाया है। आपके क्या अचीवमेंट है? क्योंकि जब आप चुनाव में जाते हैं आप सिर्फ वादों पे ही नहीं जाते, आप अगर सत्ता में हैं तो आप उपलब्धियों पर भी जाते हैं। तो वो कौन कौन सी उपलब्धियां एक मंत्री होने के नाते और एक विधायक होने के नाते जो आपने प्राप्त की?
सबसे पहली उपलब्धि तो यह है कि दो साल कोरोना काल में जिस प्रकार से महामारी दुनिया के अन्य देशों में फैला है और देशों अभी उत्तर हिंदुस्तान के कई प्रांतों में फैला है, उससे उत्तर प्रदेश एकदम से वंचित रहा है। उत्तर प्रदेश अपनी कामयाबी के अंदर आ गया है। इतने रूप से जिस प्रकार से लोगों ने फैला दवा, हर प्रकार से भारतीय जनता पार्टी की सरकार और योगी जी की सरकार ने युद्ध स्तर पर सबकी मदद की है, सारी व्यवस्था की है। इतने नहीं किया, अभी सड़कों का जाल बिछा दिया गया, दो सौ अस्सी किलोमीटर से ज्यादा सड़क बनी हमारे क्षेत्र में। सभी लोगों को अनाज मिल रहा है, बिजली जा रही है, कहीं कहीं हमारे बिजली विद्युत केंद्र का वो स्थापना किया कराया है, कहीं कहीं हॉस्पिटल का स्थापना करवाया है। अन्न जाता, अन्न से कोई मरने ना पाए, अन्न से बच किसी प्रकार से कोई दुख ना हो, फ्री का अनाज दिया जा रहा है। सारे लोग खुश हैं, महिलाएं तो बहुत ज्यादा खुश हैं, अनुसूचित जाति के लोग खुश हैं। पहली बार है कि बिना कहे, बिना मांगे और बिना किसी भी उससे योजना के भारतीय जनता पार्टी के साथ अंतिम पायदान पर खड़ा व्यक्ति आज भारतीय जनता पार्टी के साथ तैयार है, खड़ा है। हमको कहने नहीं पड़ता है, वो लोग स्वयं तैयार हैं कि पहली बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार, योगी जी की और मोदी जी की सरकार अंतिम पायदान पर खड़े व्यक्तियों को ध्यान में रखा है, इसलिए वो लोग बिल्कुल एक तरफा तैयार है सब।
मंत्री जी, आपने कहा कि अंतिम पायदान पे जो व्यक्ति हैं उनको फायदा पहुंच रहा है इस सरकार में, और आपने अनुसूचित अनुसूचित जाति के लोगों की भी चर्चा की कि उनको भी फायदा मिल रहा है सरकार की नीतियों का। वहीं कुछ मंत्री और कुछ विधायक ऐसे हैं जिन्होंने अभी आ, कुछ समय पहले ही इस्तीफा दिया और कारण बताया कि चूंकि अनुसूचित जाति के लोगों की, दलितों की उपेक्षा हो रही थी। आपका इस पे क्या कहना
मैं अनुसूचित जाति के मतदाताओं की, अनुसूचित जाति जनता के किसी भी प्रकार का कोई उपेक्षा नहीं हुई है। उन लोगों की उपेक्षा जरूर हुई होगी जो चाहते थे कि हम ही सब मसीहा बनकर रहने वाले हैं, तो इनके नाते हो गया। अब वो मसीहा बनकर के रहे, मैं यहाँ चाहते थे कि मैं अकेले मसीहा बन जाऊं। अब एक भी ये अपने गांव के किसी अनुसूचित जाति के लोगों का वोट नहीं ले सकते। आज भारतीय जनता पार्टी के साथ चाहे अमीर घर का हो, चाहे गरीब घर का हो, चाहे अंतिम पायदान पर खड़ा व्यक्ति हो, वो स्वयं बढ़ बढ़ कर कहता है मैं मोदी जी को, योगी जी को वोट दूंगा।
रमापति जी, आप गोंडा क्षेत्र के बहुत बड़े नेता हैं, आप दलितों के उत्तर प्रदेश के बड़े नेता हैं। ऐसे में ऐसे लोगों के खिलाफ अगर आपको दलितों को कोई मैसेज देना है तो आप क्या संदेश देना चाहेंगे हमारे चैनल?
मैं कोई संदेश तो नहीं देना चाहता, लेकिन निवेदन मैं जरूर करना चाहता हूं कि आप समय बार बार किसी काम के लिए नहीं आता है। राष्ट्र के निर्माण में पहली बार मोदी जी और योगी जी ने तैयारी की है। अब उस राष्ट्र के निर्माण में अंतिम पायदान पर खड़े व्यक्तियों को भी लगना चाहिए। पंडित दीनदयाल उपाध्याय ने भी यही कहा था कि अंतिम पायदान पर खड़े व्यक्ति का जब तक उत्थान नहीं होता और जब तक उनका सम्मान नहीं होता तब तक आजादी को अधूरा माना जाएगा। उस काम को मोदी जी और योगी जी पूरा कर रहे हैं। हमने अभी जनता के बीच में गया, लोगों के बाद चर्चा किया, तो हमने लोगों को यह सलाह दी और उनसे एक प्रश्न पूछा हमने कि मोदी जी को कितने लोग जानते हो, तो छोटे से बच्चे से लेकर के अंतिम पायदान पर खड़े स्त्री पुरुष सारे लोग, सब लोगों ने कहा मैं जानता हूँ। फिर मैंने कहा योगी जी को कितने लोग जानते हैं, सबने हाथ उठाया कि मैं जानता हूँ। हमने कहा उनका चुनाव निशान जानते हो? हाँ कमल जानता हूँ। उन्होंने कहा मैं कमल जानता हूँ, कमल के निशान पे मोहर लगाने का मतलब हमारे धन लक्ष्मी आने वाली है। इसलिए सारे लोग उत्सुक हैं। हमको कहने के पहले ही वहाँ अनुसूचित जाति के लोग, अनुसूचित जाति जनजाति के लोग, जहाँ मैं गया हूँ उत्तर प्रदेश के कोने कोने में जहाँ गया हूँ कहीं गया, मैं तो अनुसूचित जाति मोर्चे का राष्ट्रीय अध्यक्ष रहा हूँ। उस समय जब मैंने देखा है और आज के तारीख में मैंने देखा है, आज उतावला होकर के मुझसे प्रश्न करता अनुसूचित जाति का व्यक्ति, जो अंतिम पायदान पर खड़ा व्यक्ति, कि आप बताओ आप योगी जी को जिता रहे हो कि नहीं जिता रहे हो, हम योगी जी के साथ हैं। तो आपको क्या यह हल्ला मच गया है योगी जी के साथ, मोदी जी के साथ। और अंतिम पायदान पर खड़े व्यक्ति जिस प्रकार से खड़ा हुआ है, ऐसा कभी नहीं खड़ा हुआ था।
मंत्री जी, आपको क्या लगता है कि जैसे आप जनता के पास जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, तो वो किस प्रकार के मुद्दे हैं जो यहाँ की गोंडा की लोकल जनता के, के मन में ज्यादा है और जिस पर वो बात करते हैं?
देखिए, दो तीन मुद्दे जो थे, बिजली नहीं आने का, वो अब अट्ठारह घंटा से ज़्यादा आ रही है। सड़कें नहीं बनने का, वो सब बन रहा है। बिजली की व्यवस्था हो रही है। आ, आ, उनका देखो आयुष्मान कार्ड मिल रहा है उनको, फ्री गैस का सिलेंडर मिल रहा है उनको, और अनेक प्रकार की चीज़ें, आवास बन रहा है, शौचालय बन रहा है, बच्चों को पढ़ाई लिखाई की व्यवस्था हो रही है, हम बच्चों को ड्रेस दे रहे हैं, भोजन दे रहे हैं, व्यवस्था दे रहे हैं, सब हो रहा है। ये सब जनता देख रही है। जनता तो अब मैं जाता हूँ तो प्रश्न नहीं करती हमसे कि मुझे ये चाहिए। उन्होंने कहा जिस रफ्तार से आप चल रहे हो, आप चलते रहो, चलते रहो, हम आपके साथ चल रहे हैं।
तो जब आप इस बीच जाते, जैसे हम लोग भी गए, तो जनता का एक गौवंश के लिए एक मुद्दा है, एक समस्या है आवारा पशुओं की। आवारा पशुओं पे सरकार ने क्या किया है आवारा पशुओं को कंट्रोल करने के लिए, वो बताइए।
के लिए सरकार ने तो, सरकार के दिमाग में तो है ही है ये, कुछ कारण बस विरोधियों के कारण बस कहा जाए, ये कुछ सारे लोगों ने अपना अपना जानवर छोड़ दिया, लेकिन भारतीय जनता पार्टी माने योगी जी की सरकार ने इसको प्रतिबंधित करने के लिए नहीं बल्कि प्रत्येक न्याय पंचायत पर गौशाला खोल करके इनको एकत्र करने के लिए व्यवस्था शुरू कर दी है और कई जगह खुल रहे हैं और जहां जहां नहीं खुल रहे हैं आचार संहिता के बाद में उसे व्यवस्था की जाएगी। हम गौवंश को पालन पोषण के लिए लोगों की व्यवस्था भी कर रहे हैं, गोवंश वो का नाम गौशाला भी खोल रहे हैं, उनको खाने पीने की व्यवस्था भी दे रहे हैं, उनमें काम करने वाले की व्यवस्था भी करने वाले हैं। तो
मंत्री जी, आ, मेरा बस आखिरी सवाल आपसे, हम Mankapur Seat पे क्या माने, क्या माननीय मंत्री जी को फिर से टिकट मिलेगा?
अब ये तो हम भारतीय भारतीय जनता पार्टी के मैं कार्यकर्ता हूँ। भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता होने के नाते भारतीय जनता पार्टी जो जिम्मेदारी मुझे सौंपेगी मैं उसको करूंगा। ये हमारी जिम्मेदारी नहीं, भारतीय जनता पार्टी के संगठन की जिम्मेदारी है और संगठन का मैं हमेशा पक्षधर रहा हूँ। संगठन जो तय कर देगा उस, उसके काम को मैं पूरा तन मन धन से करूंगा।
धन्यवाद मंत्री।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये थे Ramapati shastri जी GONDA POST पर, जिन्होंने बेबाकी से अपनी पार्टी और अपने किए गई उपलब्धियों को गिनाया और साथ ही जनता से भविष्य के विकास के वादे भी किए। आप देखते रहिए, जुड़े रहिए GONDA POST के साथ।